क्या आप भी अपने ईमेल आईडी के पासवर्ड को पता करना चाहते हैं? तो ये वीडियो होने वाली है सिर्फ आपके लिए, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ कि आप अपने ईमेल आईडी के पासवर्ड को कैसे पता कर सकते हैं। तो इस वीडियो को बिना स्किप किए हुए स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर लेना है। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आगे बढ़ने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का अपना ये वीडियो। तो सबसे पहले हमें अपने फ़ोन के सेटिंग्स में आ जाना है। यहाँ पे आने के बाद हमें नीचे की तरफ आ जाना है। यहाँ पे आते ही देख सकते हैं हमें एक ऑप्शन देखने को मिल रहा है गूगल, तो हमें इस पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे हमें कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिल रहा है। तो देख सकते हैं यहाँ पे हमें एक ऑप्शन मिल रहा है ऑल सर्विस, तो हमें इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करते ही देख सकते हैं नीचे की तरफ हमें एक ऑप्शन मिल रहा है ऑटो फिल, तो हमें इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करते ही देख सकते हैं सबसे ऊपर ही हमें एक ऑप्शन मिल रहा है ऑटो फिल विथ गूगल, तो हमें इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करते ही देख सकते हैं यहाँ पे हमें एक ऑप्शन मिल रहा है गूगल पासवर्ड मैनेजर, तो हमें इस पर क्लिक कर लेना है। इस पर क्लिक करते ही हमें कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो नीचे की तरफ देख सकते हैं हमें एक ऑप्शन मिल रहा है गूगल डॉट कॉम करके, तो हमें इस पर क्लिक कर लेना है। इस पर क्लिक करते ही यहाँ से आपको अपने फ़ोन का लॉक या फिर फिंगरप्रिंट को दे देना है। तो अब आप देख सकते हैं हमें कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिल रहा है। तो देख सकते हैं मेरे फ़ोन में जो भी ईमेल आईडी है उसका पासवर्ड यहाँ पे सेव है। तो आप भी इस तरीके से आपके फ़ोन में जो भी ईमेल आईडी होगा उसका पासवर्ड यहाँ पे इस तरीके से होगा। आप यहाँ से देख सकते हैं और यहाँ से आप कॉपी कर सकते हैं। तो आप इस तरीके से कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको यहाँ पे भी अपना पासवर्ड नहीं मिले तो आपको करना ये है कि यहाँ से बैक आ जाना है। बैक आने के बाद चलना है अपने फ़ोन के क्रोम ब्राउज़र पे। यहाँ पे आने के बाद ऊपर की तरफ देख सकते हैं यहाँ पे हमें थ्री डॉट का ऑप्शन मिल रहा है, तो हमें इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद देख सकते हैं नीचे की तरफ हमें एक ऑप्शन मिल रहा है सेटिंग्स का, तो हमें इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करते ही देख सकते हैं हमें कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिल रहा है। तो देख सकते हैं नीचे की तरफ हमें एक ऑप्शन मिल रहा है पासवर्ड मैनेजर, तो हमें इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करते ही देख सकते हैं नीचे की तरफ फिर से हमें गूगल डॉट कॉम का ऑप्शन मिल रहा है, तो हमें इस पर क्लिक कर लेना है। तो अब आप देख सकते हैं मेरे फ़ोन में जो भी ईमेल है उसका पासवर्ड कुछ इस तरीके से है। तो आपको भी इस तरीके से कर लेना है। सो I hope कि आपको ये छोटी सी जानकारी अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगी हो तो जाते जाते मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, लाइक भी करें और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thanks for watching my video.